Rootbound हो चुके इस प्लांट को मैंने किस तरीके से बिना मिट्टी के ट्रांसफ़र किया है, आज की हमारी वीडियो इसी के बारे में होने वाली है। नमस्कार दोस्तों, मेरे Gardening चैनल पर आप सबका स्वागत है। मेरे घर के बाहर एक छोटी सी क्यारी बनी है, उसी में रखा ये गमला टूट गया है। तो देखिए इस प्लांट की रूट काफ़ी ज़्यादा बाउंड हो चुकी है। जब ये गमला नहीं टूटा था तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा कि इस प्लांट की Rootbound होगी, क्योंकि ऊपर की तरफ से इसकी कोई भी छोटी छोटी रूट नहीं निकली हुई थी। लेकिन जब गमला टूटा तभी पता चला कि देखिए इस प्लांट की कितनी ज़्यादा Rootbound हो चुकी है। गमला टूटने के तीन चार दिन के बाद देखिए नया गमला आ चुका है, तो इसमें हम प्लांट ट्रांसफ़र करेंगे। सबसे पहले टूटे हुए गमले की ही एक डिकरी नीचे सुराख पर लगा लेंगे। मेरा गार्डन छत पर बना है तो नीचे देखिए मेरे पास कोई भी मिट्टी या खाद वगैरह नहीं होती, तो इस गमले को ट्रांसफ़र करने के लिए सबसे पहले देखिए मैं इसकी जो ये सूख चुकी ना कुछ ब्रांच वगैरह हैं, पत्तियाँ वगैरह, वो निकाल कर ही गमले में डाल दूंगी। अगर आपके प्लांट की रूट देखिए इस तरह से गमले में फैल फूल जाती हैं तो इसका एक मतलब होता है कि जो आपके गमले की मिट्टी है वो बहुत ही भुरभुरी अच्छी मिट्टी है। अगर आपके गमले की मिट्टी अच्छी होगी तभी उसमें रूट जो है प्लांट की वो फैल पाएंगी। जितनी भी ये बड़ी हुई रूट है इन सबको हम अलग कर लेंगे। सारी रूट को अलग करके हम इन्हें भी गमले में ही डाल देंगे। प्लांट की रूट देखिए कितनी ज़्यादा फैल चुकी है, पूरी मिट्टी को ही इन्होंने कवर कर लिया। ये गमला ऊपर से देखने से मुझे बिल्कुल भी नहीं अंदाजा था कि प्लांट की रूट इतनी ज़्यादा बाउंड हो चुकी है। सारी रूट निकाल कर मैंने गमले में डाल दी और इसी के ऊपर हम प्लांट लगा देंगे। तो देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरा गार्डन छत पर बना है तो नीचे मेरे पास बिल्कुल भी मिट्टी नहीं होती, तो मैंने इसी प्लांट की सूख चुकी पत्तियां और रूट वगैरह नीचे डाल दी हैं। धीरे धीरे ये डिकम्पोस्ट हो जाएंगी और नीचे बिखरी हुई कुछ मिट्टी और पत्तियां भी हम इसी के ऊपर डाल देंगे। प्लांट लगाने के बाद हम इसमें कर देंगे वाटरिंग। और अभी देखिए मेरे इस प्लांट को गमले में लगे हुए बीस दिन से ज़्यादा का वक्त हो चुका है। इस Rootbound हो चुके प्लांट को मैंने बिना मिट्टी के ही ट्रांसफ़र किया है। उम्मीद है आपको ये मेरी आज की जानकारी की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट जरूर करें। बेल आइकॉन को दबाएं ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।